हेलो दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे Bihar Police 2023, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण इतिहास के प्रश्न हैं, जो कि एक अक्ट-, एक अक्टूबर के एग्ज़ाम के प्रश्न में ज़्यादातर इतिहास के करीब 10 से 12 क्वेश्चन पूछे गए हैं। कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं? तो 10 से 12 क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो हम लोग देखेंगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कई बार एग्ज़ाम में पूछा जा चुका है। और आपके एग्ज़ाम में जो है 1 अक्टूबर 2023 के एग्ज़ाम में हिस्ट्री से काफ़ी सारा क्वेश्चन पूछा गया है। तो हम लोग एक पूरे हिस्ट्री का जो है निचोड़ देखेंगे। तो आइए देखिए, देखते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है, किस समय के मानव को आदि मानव कहा जाता है? ऑप्शन ए पूरा पाषाण काल, ऑप्शन बी मध्य पाषाण काल, ऑप्शन सी नव पाषाण काल, ऑप्शन डी ताम्र पाषाण काल। तो किस काल के जो है ए, मानव को आदि मानव कहा जाता था? तो ये जो है पूरा पाषाण। किस काल को कहा जाता है? पूरा पाषाण काल के मानव को आदि मानव कहा जाता है। ये मानव जो थे, ये मानव जो थे ये खाना बदोश थे। कैसा थे? खाना बदोश, यानी ये केवल क्या करते थे? खाना खाते थे, यानी केवल खाने के लिए जो है खाद्य संग्राहक के लिए इधर उधर भटकते रहते थे। और ये जो है बड़ी उपलब्धि भी हासिल किया। तो ये किस चीज़ का खोज कर लिया था? तो आग का खोज कर लिया था। यानी मध्य पूरा पाषाण काल के जो लोग थे वो किसका खोज कर लिए थे? तो आग का खोज कर लिए थे। आग, आग का खोज जो है इसके लिए सबसे बड़ा उपलब्धि था। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है आग। यहाँ पर जो है आग होगा, क्या होगा? आग। आग का खोज किस काल में हुआ? ऑप्शन ए नवपाषाण काल, ऑप्शन बी मध्य पाषाण काल, ऑप्शन सी पूरा पाषाण काल और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आग का जो खोज है वो किस काल में हो गया था? तो ये पूरा पाषाण काल में हो गया था, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव ने पहिए का खोज किस काल में किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी भी भी आई, काफ़ी बार ये क्वेश्चन जो है पूछा जा चुका है। मानव ने पहिए का खोज किस काल में किया? ऑप्शन ए उत्तर पाषाण काल, ऑप्शन बी मध्य पाषाण काल, ऑप्शन सी ऐतिहासिक काल और ऑप्शन डी मध्य पाषाण काल। तो जो पहिए का खोज था वो किस काल में हो चुका था? तो ये आपका हो चुका था नव पाषाण काल में। किस काल में? नव पाषाण, या इसी को क्या कहते हैं? तो इसी को कहते हैं उत्तर पाषाण काल, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव द्वारा पाला गया पहला पशु कौन सा था? तो मानव जो है सबसे पहले कौन से पशु को पाला था? ऑप्शन ए गाय, ऑप्शन बी कुत्ता, ऑप्शन सी बिल्ली और ऑप्शन डी बकरी। तो सबसे पहले जो है इन्होंने कुत्ता को पाला था। किसे पाला था? कुत्ता को। कुत्ता जो है इसे शिकार करने में मदद करता था। क्या करने में मदद करता था? शिकार करने में। और इसके बाद जो है गाय को पालतू बनाया गया और बहुत सारे पशु को भी पालतू बनाया गया धीरे धीरे। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता की जानकारी किसने दी थी? तो सिंधु सभ्यता की जानकारी किसने दी थी? Option A James Cunningham, option B Charles Masson, option, option C Option C John Marshall, option D Dayaram Sahni. तो इसका जो है सबसे पहले जानकारी कौन दिया था? तो देखिए इसके जो सिंधु सभ्यता की जानकारी जो है सबसे पहले दिया था चार्ल्स मैसन। कौन दिया था? Charles Mason. कौन दिया था? चार्ल्स मैसन जो है इसकी जानकारी दिया था। जबकि सिंधु सभ्यता का सर्वेक्षण, सर्वेक्षण कौन किया था? तो सर्वेक्षण जो है जेम्स कनिंघम किया था। कौन किया था? जेम्स कनिंघम किया था। ये करीब जो है तेरह लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और सिंधु सभ्यता का जो नामांकन किया था वो कौन किया था? तो वो किया था जॉन मार्शल। कौन किया था? John Marshall. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा? तो इसकी जो जानकारी देने वाला था वो कौन था? आपका आंसर हो जाएगा चार्ल्स मेसन। कौन हो जाएगा? चार्ल्स मेसन, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? विश्व की सबसे पहली शहरी सभ्यता कौन सी है? ऑप्शन ए सिंधु सभ्यता, option B Mohenjodaro, option C Kalibangan, option D इनमें से कोई नहीं। तो इस सबसे पहली जो शहरी सभ्यता है वो कौन सी सभ्यता थी? तो वो जो है आपका सिंधु सभ्यता था। कौन था? सिंधु सभ्यता, यानी ऑप्शन ए जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जू, जूता हुआ, कौन सा? जूता हुआ, यहाँ पर जो है टा लिखा हुआ है तो ये जूता है। क्या है? जूता हुआ खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है? Option A Kalibangan, option B Banawali और option C Dholavira, option D Surkotada. कहाँ? सुरकोटदा। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? कालीबंगा। कौन सा हो जाएगा? कालीबंगा। कालीबंगा से क्या मिला है? तो कालीबंगा से जो है आपका जूता हुआ खेत मिला है। कालीबंगा का अर्थ होता है काली मिट्टी। क्या होता है? काली मिट्टी की चूड़ी। क्या होता है? काली मिट्टी की चूड़ी। यहाँ से जुता हुआ खेत मिला है और हवन भी मिला है। क्या मिला है? हवन मिला, हल मिला है। क्या मिला है? हव, हवन कुंड भी और हल भी मिला है। ये किस नदी के किनारे है? तो ये जो है सरस्वती नदी के किनारे है। किस नदी के किनारे? सरस्वती, यानी इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कालीबंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है चन्हुद्रो से क्या मिला है? तो चन्हुद्रो से जो है क्या मिला है? तो ऑप्शन ए कह रहा है मेकअप सामग्रियां, ऑप्शन बी कुम्हार का चाक, ऑप्शन सी अन्नागार, ऑप्शन डी श्रमिक आवास। तो जो चन्हुद्रो से मिला है, चन्हुद्रो से मेकअप का सामान मिला है। क्या मिला है? महिला के मेकअप का जो सामान है ये कहाँ से मिला है? चन्हुद्रो से। ये क्या था? तो ये दुर्ग रहित था। क्या था? दुर्ग रहित, यानी इसे जो है किसी भी प्रकार से चारों तरफ से घेरा नहीं गया है, दुर्ग नहीं बनाया गया है। इसका खोज जो है 1931 में कब हुआ था? 1931 में गोपाल मजूमदार किया था। कौन किया था? गोपाल मजूमदार। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। मेकअप सामग्री में कौन सा सामान आ जाएगा? तो जैसे हो जाएगा आपका लिपस्टिक हो जाएगा, शीशा हो जाएगा, मनका हो जाएगा, गुड़ी गुड़िया, सुई, अलंकृत ईंट, बिल्ली, बिल्ली का पीछा करता हुआ कुत्ता। इसमें जो है बिल्ली का पीछा करता हुआ कुत्ता का भी साक्ष्य मिला है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, झूलता हुआ बगीचा कहाँ स्थित है? तो झूलता हुआ बगीचा कहाँ है? ऑप्शन ए बेबीलोन में, ऑप्शन बी सुमेरियन में, ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया में, ऑप्शन डी कैल्डिया में। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो इसका सही आंसर जो है बेबीलोन हो जाएगा। कहाँ हो जाएगा? बेबीलोन में जो है झूलता हुआ मीनार है, जो कि सात अजूबों में से एक है। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सभ्यता को नील नदी की देन कहते हैं? तो नील नदी की देन जो है किस नदी को, किस सभ्यता को कहते हैं? ऑप्शन ए मिस्र की सभ्यता, ऑप्शन बी रोम की सभ्यता, ऑप्शन सी फारस की सभ्यता, ऑप्शन सी सपाट की सभ्यता। तो नील नदी का जो देन है ये कौन सी सभ्यता को कहते हैं? तो ये जो है आपका इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो मिस्र की सभ्यता जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। ये कहाँ है? तो ये रेगिस्तान में है। कहाँ है? रेगिस्तान में। इस सभ्यता का विकास फिरौन, कौन सा? फिरौन के नेतृत्व में किया गया। इस सभ्यता में पिरामिड, सूर्य कैलेंडर तथा ममी का विकास हुआ था। अर्थात इस सभ्यता का रसायन शास्त्र बहुत ही सुदृढ़ था। यहाँ का क्या था? रसायन शास्त्र जो है बहुत ही ज़्यादा सुदृढ़ था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्के का अध्ययन क्या कहलाता है? Option A numismatics, option B numismatics, option C neurology, option D anthropology. तो जो सिक्के का अध्ययन होता है, सिक्के का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है आपका न्यूमेस्मेटिक। क्या कहलाता है? न्यूमेस्मेटिक, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। जबकि जो मिट्टी का सिक्का होता है, किसका सिक्का? मिट्टी का जो सिक्का होता है उसे क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं टेराकोटा का सिक्का। क्या कहते हैं? टेराकोटा का सिक्का। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीशे का सिक्का कब चलाया गया? जो शीशे का सिक्का होता है ये कब चलाया गया था? तो देखिए इसका ऑप्शन है गुप्त काल में। कौन सा काल में? गुप्त काल में। ऑप्शन बी मौर्य काल में, ऑप्शन सी सातवाहन काल में, ऑप्शन डी कुषाण काल में। तो जो शीशे का सिक्का था ये किस काल में चलाया गया था? तो ये ये चलाया गया था सातवाहन काल में। किस काल में चलाया गया था? सातवाहन। और सातवाहन काल कैसा शासक था, कैसा जो है ये काल था? तो ये मातृसत्तात्मक था। किस कैसा था? मातृसत्तात्मक, यानी इसमें किसका पर, कौन प्रधान होता था? तो माता जो है इसमें प्रधान होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथी गुफा अभिलेख से किसकी जानकारी मिलती है? हाथी जो गुफा अभिलेख है इससे किसकी जानकारी मिलती है? ऑप्शन ए समुद्रगुप्त के विजय अभियान, ऑप्शन बी हर्षवर्धन पर विजय की चर्चा, ऑप्शन सी कलिंग युद्ध की चर्चा, ऑप्शन डी सेन वंश के शासक। तो इस पे जो है किसकी चर्चा मिलती है? तो इस पर जो है कलिंग, किसकी चर्चा? कलिंग युद्ध की चर्चा मिलती है। किस युद्ध की? कलिंग युद्ध की चर्चा मिलती है। और इस पे कौन युद्ध किया था? तो ये जो है आपको अशोक किया था। कौन किया था? अशोक। अशोक का हृदय जो है इसी युद्ध में कांप गया था। क्या हो गया था? इतना ना लोगों को कटा दिया गया था कि अशोक जब वहाँ गया तो उस इनका हृदय कांप गया और ये जो है अपना तलवार छोड़ दिए थे और इसी समय जो है युद्ध छोड़ दिए, यानी युद्ध नहीं करने का जो है प्रण ले लिए थे। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कलिंग युद्ध की चर्चा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? तो जो मेगस्थनीज का पुस्तक है उसका नाम क्या है? तो option A Geographica, option B natural Historica, option C Indica और ऑप्शन डी हिस्टोरिका। तो जो इनका मेगस्थनीज का जो पुस्तक है उनका नाम क्या है? तो इंडिका है। क्या है? इंडिका। नेचुरल हिस्टोरिका किसका है? तो ये जो है प्लिनी का पुस्तक है। किसकी है? प्लिनी के पुस्तक है। जियोग्राफिका, जियोग्राफिका जो है ये किसकी पुस्तक है? तो ये जो है टॉलमी की पुस्तक है। किसकी किसकी पुस्तक है? टॉलमी की है। किसकी है? टॉलमी की। और जो हिस्टोरिका है ये किसका है? तो ये हेरोडोटस का है। किसका है? हेरोडोटस। किसका है? हेट्रो हेरोडोटस। और एल बेरूनी, आप देखे होंगे कि कई बार जो है एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ लेता है कि अल बेरूनी, अल बरूनी का पुस्तक क्या है? तो इनका पुस्तक जो है किताबुल हिंद है। कौन सा है? किताबुल हिंद इनके पुस्तक का नाम है। जबकि मार्को पोलो, मार्को पोलो कहाँ का यात्री था? तो ये जो है चीनी यात्री था। और फाहियान, कौन सा? फाहियान का पुस्तक कौन सा है? तो इनका जो पुस्तक है, इनके पुस्तक का नाम है फो क्यों क्यू। क्या नाम है? फो क्यों की। क्या नाम है? फो क्यों की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है महात्मा गांधी बुद्ध के महा महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्म की 200 कहानी निम्न में से किस ग्रंथ में है? निम्न में से किस ग्रंथ में जो है महात्मा बुद्ध के 200 कहानी को संग्रहित किया गया है? ऑप्शन ए बारह अंग, ऑप्शन बी बारह उपांग, ऑप्शन सी भगवती सूत्र और ऑप्शन डी जातक ग्रंथ। तो ये जो है किसमें इसकी चर्चा है? तो इसका जो चर्चा है जातक ग्रंथ में है। किस ग्रंथ में है? जातक ग्रंथ। जबकि महा महात्मा बुद्ध महात्मा बुद्ध से रिलेटेड जो पुस्तक हैं उनमें आपका जैसे त्रिपिटक, कौन सा पीटक? त्रिपिटक। त्रिपिटक जो है इसमें कितने पुस्तक हैं? तो तीन पुस्तक है। कौन कौन सा है? तो एक का नाम है सूत पीटक, एक का नाम क्या है? सूत पीटक, एक का नाम है विनय पीटक, सूत पीटक पीटक विनय पीटक और एक का नाम है अभिधम्म पीटक। क्या नाम है? अभिधम्म, अभिधम्म पीटक। ये तीन बुक है। देखिए सूत पीटक में किसकी जानकारी मिलती है? तो सूत पीटक में जो है बौद्ध धर्म का बौद्ध धर्म की जानकारी मिलती है। किसकी मिलती है? बौद्ध धर्म की जानकारी। जबकि विनय पीटक, विनय पीटक में किसकी मिलती है? तो बौद्ध धर्म में कैसे कैसे प्रवेश किया जाएगा इसकी जानकारी मिलती है। जबकि अभिधम्म पीटक में किसकी जानकारी मिलती है? तो इनके दार्शनिक विचारों की चर्चा की किसमें संग्रहित किया गया है? तो अभिधम्म पीटक में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऋग्वेद में कितने सूक्त हैं? तो ऋग्वेद में जो है कितने सूक्त हैं? ऑप्शन ए दस सौ अट्ठाईस, ऑप्शन बी दस सौ पच्चीस, ऑप्शन सी ऑप्शन सी दस सौ छब्बीस, ऑप्शन डी दस सौ उनतीस। तो जो ऋग्वेद में जो है कितनी सूक्त हैं? तो ये जो सूक्त कितने हैं? तो इसमें जो है दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं। कितने सूक्त हैं? दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं। और जबकि इसमें ऋचाएँ, ऋचाएँ की बात किया जाए तो ऋचाएँ कितने हैं? तो दस हज़ार पाँच सौ अस्सी है। कितने हैं? दस हज़ार पाँच सौ अस्सी है। और इसमें मंडल कितने हैं? तो इसमें दस मंडल है। कितने मंडल है? दस मंडल है, जिसमें दसवें मंडल जो है ये नया है। क्या है? ये नया है क्योंकि इसका संकलन बाद में किया गया था। और जो आपका नौमा, कौन सा नौमा जो मंडल है ये सोम देवता की चर्चा है। इसमें किसकी चर्चा है? तो सोमदेव की चर्चा है। और जो ऋग्वेद है तो वेद ऋग्वेद वेद की बात किया जाए तो वेद कितने हैं? तो वेद जो है इसमें वेद आपका चार है। कितना है? चार है। ये पहला तो हो गया आपका ऋग्वेद, ऋग्वेद हो गया। दूसरा कौन सा है? तो दूसरा जो है सामवेद है। कौन सा है? दूसरा सामवेद है। और तीसरा कौन सा है? तो यजुर्वेद है। कौन सा है? यजुर्वेद है। और चौथा कौन सा है? तो चौथा जो है अथर्ववेद है। चौथा कौन सा है? अथर्ववेद है। देखिए ऋग्वेद में जो किसकी चर्चा है? तो ऋग्वेद में जो है आपकी आपका जो है मंत्र की चर्चा है। किसका चर्चा है? मंत्र की चर्चा है। और सामवेद में जो है संगीत की चर्चा है। किसकी चर्चा है? संगीत की चर्चा है। और यजुर्वेद में क्या है? तो यजुर्वेद में जो है युद्ध की चर्चा है। किसकी चर्चा है? युद्ध की चर्चा है। और अथर्ववेद में जो है जादू टोना की चर्चा है। किसकी चर्चा है? जादू टोना। जो आपका ये तीन है, ये तीन जो है, तीन आपका आरण्यक है। क्या है? आरण्यक। आरण्यक उसे कहते हैं जो जंगल में लिखा गया हो। कहाँ बैठ के लिखा गया हो? जंगल में। तो ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद जो है आपका आरण्यक है, जबकि अथर्ववेद जो है आरण्यक नहीं है। क्या नहीं है? आरण्यक नहीं है। और यजुर्वेद जो है ये दो होते हैं। कितने होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। कौन सा? यजुर्वेद जो है आपका दो प्रकार के होते हैं। दो प्रकार का कौन कौन सा होता है? तो एक को कहते हैं कृष्ण यजुर्वेद। क्या कहते हैं? कृष्ण यजुर्वेद। और एक को कहते हैं शुक्ल यजुर्वेद। तो इसी, इससे क्वेश्चन बनता है कि कौन सा वेद जो है जो गद और पद दोनों में है, तो ये कौन सा है? तो यजुर्वेद जो है आपको गद और पद दोनों में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है कौन सा पुस्तक आरण्यक नहीं है। देखिए अभी ऊपर ही बताए थे, तो कौन सा पुस्तक जो है आरण्यक नहीं है, तो ऑप्शन ए कहा Rigveda, option B Samaveda, option C Yajurveda और ऑप्शन डी अथर्ववेद। तो कौन सा नहीं है? तो ये जो अथर्ववेद है आपका ये क्या है? आरण्यक नहीं है, यानी इसे जो है जंगल में बैठ करके नहीं लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वेदांग कितने हैं? वेदांग जो है वो कितने हैं? ऑप्शन ए छः, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी चार और ऑप्शन डी क्या दिया? तो ऑप्शन डी जो है तीन दिया। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? तो जो आपका वेदांग है वो कितना होता है? छः होता है। कितना होता है? छः छः होता है। कौन कौन सा? तो जैसे व्याकरण क्या हो जाएगा? व्याकरण हो जाएगा। दूसरा ज्योतिष हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ज्योतिष हो जाएगा। और तीसरा क्या हो जाएगा? तो तीसरा जो है आपका निरुक्त हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? निरुक्त। और चौथा क्या हो जाएगा? तो चौथा जो है शिक्षा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शिक्षा। और पांचवा जो है कल्प हो जाएगा। और सातवां जो है छंद हो जाएगा। यानी व्याकरण, ज्योतिष, निरुक्त, शिक्षा, कल्प और छंद जो है ये क्या हो गया? तो आपका जो है वेदांग हो गया। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे पांचवा वेद, पांचवा वेद, यहाँ जो है भेद लिखा गया है तो यहाँ वेद होगा, पांचवा वेद या वेदों का वेद कहते हैं। ऑप्शन ए ऋग्वेद को, ऑप्शन बी पुराण को, ऑप्शन सी वेदांग को, ऑप्शन डी उपनिषद को। जो किसे जो है पांचवा वेद कहते हैं तो ये कहते हैं पुराण को। किसे कहते हैं? पुराण को पांचवा वेद कहा जाता है। और पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या जो है अट्ठारह है। कितना पुराण है? तो अट्ठारह पुराण है। कौन कौन सा है? तो जैसा कि आपका विष्णु पुराण हो जाएगा, मत्स्य पुराण हो जाएगा, वायु पुराण हो जाएगा, ये सब क्या है? तो ये सब पुराण है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यह एक यम, यहाँ यह लिखा गया है तो यहाँ पे क्या होगा? यम होगा। यम एवं नचिकेता की चर्चा किस उपनिषद में है? Option A Mundakopanishad, option B Jwalopanishad, option C Kathopanishad, option D Alopanishad. तो इसमें जो है यम और नचिकेता की चर्चा ये किसमें किया गया है? तो ये किया गया है आपको कठोपनिषद में। किसमें किया गया? कठोपनिषद, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। जबकि मुंडकोपनिषद में किसकी चर्चा है? तो मुंडकोपनिषद में जो है सत्यमेव की चर्चा है। किसकी चर्चा है? सत्यमेव जयते। ये किसमें लिखा गया है? तो ये लिखा गया है मुंडकोपनिषद में। और जलोप उपनिषद में क्या है? तो इसमें ब्रह्मा, विष्णु एवं महेश अर्थात त्रिमूर्ति की चर्चा है। किसमें? जलोपनिषद में त्रिमूर्ति की चर्चा है। और ये, ये आपका जो लास्ट वाला है अलोपनिषद, अलोपनिषद में किसकी चर्चा है? तो यह सबसे बाद का उपनिषद है। इसकी रचना अकबर के समय हुआ था। किसके समय हुआ था? तो अकबर के समय इसकी रचना हुई थी। तो इसका सही आंसर कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते की चर्चा किस उपनिषद में है? Option A Jalopanishad, option B Kathopanishad, option C Mundakopanishad, option D Alopanishad. तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो मुंडकोपनिषद जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक काल में झेलम नदी का क्या नाम था? Option A Vitasta, option B Vipasha, option C Parushni और ऑप्शन डी सदानीरा। तो इसमें जो है जो झेलम नदी थी उस झेलम नदी का क्या नाम था? तो उसका नाम जो है वितस्ता था। क्या था? वितस्ता। जबकि विपाशा, विपाशा किसका था? तो विपाशा जो है ब्यास नदी का था। किसका था? ब्यास नदी का। जैसे पुरुष, पुरुषनी किसका था? तो पुरुषनी जो है रावी नदी का था। किसका था? रावी नदी। और सदानीरा जो है किसे कहते हैं? तो सदानीरा जो है गंडक को कहते हैं। जबकि सरस्वती, सरस्वती को क्या कहते हैं? तो इसे जो है घग्गर कहते हैं। क्या कहते हैं? घग्गर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, वैदिक काल का सर्वप्रमुख देवता कौन थे? वैदिक काल में जो है सबसे प्रमुख देवता कौन थे जिनका पूजा जो है सर्वाधिक होता था? यानी option A Marut, option B Indra और ऑप्शन सी अगिन और ऑप्शन डी वरुण। तो कौन से भगवान का था? तो ये जो है इंद्र भगवान का था। किस भगवान का? इंद्र भगवान का। इसकी चर्चा जो है अढ़ाई सौ बार है। कितनी सौ बार है? अढ़ाई सौ बार है। जबकि अगिन देवता की चर्चा जो है दो सौ बार है। तो सबसे लोकप्रिय देवता कौन थे? तो ये जो है इंद्र थे, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांख्य दर्शन की रचना, सांख्य दर्शन की रचना रचनाकार कौन थे? तो जो सांख्य दर्शन है इनका रचनाकार कौन थे? Option A Gautam, option A Gautam, option B Patanjali, option C Kanada और ऑप्शन डी कपिल। तो सांख्य दर्शन का रचनाकार कौन थे? तो कपिल थे। कौन थे? कपिल। जबकि दर्शन कितने होते हैं? तो दर्शन जो है षष्ठ होते हैं। कितने दर्शन होते हैं? षष्ठ दर्शन। जो न्याय दर्शन है, न्याय दर्शन के कौन थे? तो न्याय दर्शन के गौतम थे। कौन थे?
गौतम थे। और पतंजलि किसके थे? तो पतंजलि जो है योग दर्शन के थे। किस दर्शन के थे? योग दर्शन के। और कनाद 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 मुनि जो थे ये किसके थे? तो ये वैशेषिक दर्शन के थे। किसके थे? वैश वैशेषिक दर्शन के कौन थे? तो कनाद थे। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? Option A Parath Parasnath, option B Rishabhdev और option C Mahavir Swami, option D Mallinath. जो मल्लीनाथ थी ये उन्नीसवें उन्नीसवें महिला तीर्थंकर थी। कौन थे? महिले तीर्थंकर, महिला तीर्थंकर थे। और महावीर स्वामी जो थे ये चौथे चौबीसवें तीर्थंकर थे। और ऋषि भदेव जो थे पहले तीर्थंकर थे। और जबकि पारसनाथ पारसनाथ जो थे ये कै में तीर्थंकर थे? तो ये जो है तेईसवें तीर्थंकर थे। कौन थे? तेईसवें तीर्थंकर। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर थे और यही जो है लास्ट तीर्थंकर भी हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम। महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? Option A Siddhartha, option B Moolshankar, option C Narendra Dutt Narendra Dutt, option D इनमें से कोई नहीं। तो इनका जो बचपन का नाम था वो क्या नाम था? सिद्धार्थ था। क्या नाम था? सिद्धार्थ। महा महात्मा बुद्ध, महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो सिद्धार्थ था। जबकि मूल शंकर जो है किसका नाम था? तो ये जो है ये जो है स्वामी दयानंद सरस्वती का था। किनका था? दयानंद सरस्वती का। और नरेंद्र दत्त किनका था? तो ये जो है स्वामी विवेकानंद का था। किनका था? स्वामी विवेकानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ? ऑप्शन ए कुंडलग्राम में, ऑप्शन बी पावापुरी में, ऑप्शन सी लुम्बनी में, ऑप्शन डी सारनाथ में। तो, तो महात्मा बुद्ध का जो जन्म है वो कहाँ हुआ था? तो इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था आपका लुम्बनी में। कहाँ हुआ था? लुम्बनी में, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। लुम्बनी कहाँ है? तो लुम्बनी जो है नेपाल में है। कहाँ है? नेपाल में। इनका जन्म कब हुआ? तो इनका जन्म जो है पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। और इनकी पत्नी का नाम क्या था? तो इनकी पत्नी का नाम जो है यशोधरा था। क्या था? यशोधरा। और इनकी शादी जो है सोलह वर्ष की अवस्था में हो गया था। और इनके बेटा का नाम क्या था? तो बेटा का नाम जो है राहुल था। क्या था? राहुल। और राहुल का अर्थ होता है शोक। क्या होता है? शोक। और इनके पिताजी का जो नाम था वो क्या नाम था? तो शुद्धोधन नाम था। क्या नाम था? शुद्धोधन। और इनके माताजी का जो नाम था वो क्या था? महामाया। क्या नाम था? महामाया। लेकिन इनके जन्म के सातवें दिन बाद ही इनकी माता की मृत्यु हो जाती है। और इन्हें इनका पालन पोषण जो है कौन करते हैं? तो इनकी मौसी प्रजापति गौतमी करते हैं। कौन करते हैं? प्रजापति गौतमी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुई? प्रथम बौद्ध संगीति जो है कहाँ हुई थी? ऑप्शन ए राजगीर में, option B Vaishali, option C Pataliputra, option D Kundalvarg Kundalvan. तो ये जो है जो प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी ये कहाँ हुई थी? तो ये हुई थी आपको राजगीर में। कहाँ हुआ था? राजगीर में फर्स्ट हुआ था और वैशाली में जो है दूसरा हुआ था और पाटलिपुत्र में तीसरा हुआ था और चौथा जो है कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था आपका कुंडलवन में। कहाँ हुआ था? कुंडलवन। ये हुआ था आपका चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, ये हुआ था तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व और ये जो हुआ था दो सौ पचपन ईसा पूर्व और ये जो हुआ था प्रथम सदी में हुआ था। कब हुआ था? प्रथम प्रथम सदी में हुई थी। अब ये जो चार सौ तिरासी जो प्रथम जो प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी, इस समय राजा उस समय कौन था? तो अजातशत्रु था। कौन था? अजातशत्रु था। और इसका कौन था? तो ये जो दूसरा में जो है कालाशोक था। कौन था? कालाशोक था। और तीसरे में कौन था? तो तीसरे में जो है अशोक था। कौन था? अशोक था। और चौथे में जो है कनिष्क था। कौन था? कनिष्क। कनिष्क को ही जो है द्वितीय अशोक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? द्वितीय अशोक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो आजीवक आजीवक संप्रदाय जो है उनके संस्थापक कौन थे? Option A Moggaliputta Gosala, option B Mahakashyap, option C Vasumitra, option D Ashwaghosh. तो कौन थे? तो ये जो है मोगलीपुत्तिस गोसाल जो है इनके संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है गंधार महाजनपद की राजधानी, गंधार महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? Option A Takshashila, option B Hatak, option C Rajgir और ऑप्शन डी जो है वैशाली। तो ये जो है गंधार गंधार महाजनपद की जो है राजधानी कहाँ थी? तो इसका जो सही आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तक्षशिला हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तक्षशिला। जबकि हाटक किसका है? तो हाटक जो है कंबोज की राजधानी है। किसकी राजधानी है? कंबोज की राजधानी है। और राजगीर किसका है? तो राजगीर जो है मगध का है। किसका है? मगध का है। और वैशाली किसका है? तो वैशाली जो है वज्जी का है। किसका है? वज्जी का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हर्यक वंश के संस्थापक कौन थे? Option A Bimbisara, option B Ajatashatru, option C Udayin और ऑप्शन डी शिशुनाग। तो हर्यक वंश का जो संस्थापक थे वो कौन थे? बिंबसार थे। कौन थे? बिंबसार थे। ये पहले संस्थापक थे और ये दहेज के रूप, दहेज में बहुत सारे जगहों को जो है शादी करके और अपने में मिलाया और साम्राज्य का क्या किया? तो विस्तार किया। क्या किया? विस्तार किया। इनके यहाँ एक जो है इनके यहाँ एक चिकित्सक रहता था जो डॉक्टर था जिसका नाम क्या था? तो इनका जो नाम था जीवक था। क्या था? जीवक। एक राजा था जिसका नाम था राजा चंद्रप्रद्योत। क्या नाम था? चंद्रप्रद्योत। एक असाध्य रोग से ग्रसित हो गए थे। तो ये अपने जो जीव जो इनका चिकित्सक था जीवक, इनको उनके दरबार में भेजा और इन्हें ठीक कर दिया। तो ये खुश होकर के ये खुश होकर के खुश होकर के जो है उन्होंने अवंती मगध के अधीन कर दिया। किसके अधीन कर दिया? मगध के अधीन कर दिया ये अपने अवंती को। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे जो है, किसे पितृहंता कहा जाता है? Option A Udayin, option B Shishunaga, option D, option C Ajatashatru और ऑप्शन डी चंद्रगुप्त मौर्य। तो किसे जो है पितृहंता कहा जाता है? तो ये जैसा कि उदायन जो हर्यक वंश था, तो हर्यक वंश के जितने भी शासक हुए, पहले तो शासक हुए बिंबिसार। कौन हुए? बिंबिसार हुए। और बिंबिसार के बाद कौन हुए? तो अजातशत्रु हुए। कौन हुए? अजातशत्रु। और अजातशत्रु के बाद कौन हुए? तो ये हुए उदायन। कौन हुए? उदायन हुए। अजातशत्रु जो है बिंबिसार की हत्या कर दिया था, जबकि उदायन जो है अजातशत्रु की हत्या कर दिया था। तो दोनों जो है एक अपने पिता का ही हत्या करके शासक बना था, तो दोनों को क्या कहा जाता है? पितृहंता कहा जाता है। जबकि उदायन जो है पाटलिपुत्र नामक शहर की क्या किया था? स्थापना किया था। तो ये दोनों जो है, ये दोनों हो जाएगा जो पितृहंता कहलाता है। क्या कहलाता है? पितृहंता, यानी ऑप्शन नंबर ए और सी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शिशुनाग वंश का अंतिम शासक कौन था? शिशुनाग वंश जो था इसका अंतिम शासक कौन था? Option A Brihadratha, option B Ghananand और ऑप्शन सी नंदीवर्मन और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जो शिशुनाग वंश था इसका अंतिम शासक कौन था? तो इसका अंतिम शासक जो है नंदीवर्मन था। कौन था? नंदीवर्मन, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। इसे मारकर, इसकी हत्या करके, हत्या कौन कर दिया? तो महापद्मनंद कर दिया। कौन कर दिया? महापद्मनंद कर दिया। और इन्होंने नंद वंश, नंद वंश की स्थापना कर दिया। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वछात्रांक, सर्व, सर्वछात्रांक, सर्वछात्र को यहाँ जो है आपका हो जाएगा ये सर्व राजपूतों का जो है ये पूर्ण रूप से सफाया कर दिया था। क्या कर दिया था? राजपूतों का पूर्ण रूप से सफाया कर दिया था और जिसके कारण सर्वक्षत्रांतक की उपाधि धारण किया था। कौन किया था? तो ये किया था ऑप्शन नंबर ए, यानी महापद्मनंद जो है सर्वछात्रांतक का उपाधि धारण किया था राजपूतों का अंत करके। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत पर प्रथम विदेशी आक्रमण कौन किया था? Option A Iran, option B Afghanistan, option C France और ऑप्शन डी जापान। तो सर्वप्रथम जो है कौन किया था? तो ये किया था आपका ईरान। कौन किया था? ईरान का हखमनी वंश। कौन किया था? हखमनी वंश का शासक जो है, हखमनी वंश का शासक डेरियस प्रथम ने इस सबसे पहले भारत पर आक्रमण किया था, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर के गुरु का नाम क्या था? जो सिकंदर था उनके गुरु का नाम क्या था? Option A Plato, option B अरस्तु और ऑप्शन सी सुकरात और ऑप्शन डी चाणक्य। तो इनके गुरु का जो नाम था वो क्या नाम था? तो इनके गुरु का नाम अरस्तु था। क्या था? अरस्तु। क्या नाम था? अरस्तु। और अरस्तु के जो गुरु थे उनका नाम क्या था? तो उनका नाम जो है प्लेटो था। क्या था? प्लेटो। और प्लेटो के गुरु का क्या नाम था? तो इनके गुरु का नाम सुकरात था। क्या था? सुकरात। इसे ही जो है एक कटोरा, कितना? एक कटोरा जहर दे करके इनकी जो है हत्या करा दी गया, करा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर की सेना ने किस नदी को पार करने से मना कर दिया? Option A Narmada, option B Beas और ऑप्शन सी कृष्णा नदी और ऑप्शन डी कावेरी नदी। तो ये जो है किस नदी को पार करने से जो है मना कर दिया? तो ये कर दिया था आपका ब्यास नदी। कौन सी नदी? ब्यास नदी को पार करने से क्या कर दिया? मना कर दिया। जबकि सिकंदर जो है काफ़ी प्रयास किया लेकिन इनके सेना जो है मना कर दिया, ये इस नदी को पार नहीं कर सके। सिकंदर जैसे ही भारत पे आक्रमण किया तो ये जब पार नहीं कर सका तो ये लौट गए। लेकिन इनके जो सेनापति थे, क्या थे? सेनापति। इनके सेनापति का नाम क्या था? तो इनके सेनापति का नाम था सेल्यूकस निकेटस। क्या नाम था? सेल्यूकस निकेटस, जो जो है दोबारा भारत पे क्या कर दिया? आक्रमण कर दिया। उस समय जो शासक था चंद्रगुप्त मौर्य था और ये चंद्रगुप्त मौर्य से युद्ध में हार गया और अपनी बेटी अपनी बेटी जो है, इसकी बेटी का नाम क्या था? कार्नेलिया। क्या नाम था? कार्नेलिया। कार्नेलिया का शादी किससे करा दिया? तो चंद्रगुप्त मौर्य से जो है इसकी शादी करा दिया था, गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कहाँ हुई? जो चंद्रगुप्त मौर्य था इनकी मृत्यु कहाँ हुई? Option A Maharashtra, option B Karnataka और ऑप्शन सी क्या है? तो ऑप्शन सी मुंबई और ऑप्शन डी पावापुरी। तो इसकी जो है हत्या कहाँ हुई, मृत्यु कहाँ हुई थी? तो इनकी मृत्यु जो है कर्नाटक में हुई थी। कहाँ हुई थी? कर्नाटक में हुई थी। जब अकाल पड़ा था तो ये चले गए थे, कहाँ चले गए थे? कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में। कहाँ चले गए थे? श्रवण बेलगोला में चले गए थे। और वहीं जो है संलेखना विधि से, किस विधि से? संलेखना विधि से जो है अपनी आप अपनी जो है प्राण को त्याग दिया। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगस्थनीज का उत्तराधिकारी किसे कहा जाता है? मेगस्थनीज का जो है उत्तराधिकारी किसे कहा जाता है? Option A Deimachus, option B Megasthenes, option C Dionysius और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो मेगस्थनीज का उत्तराधिकारी किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है डाइमेकस को। किसे कहा जाता है? डाइमेकस, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रीनगर शहर की स्थापना किसने किया? Option A Susima, option B Bindusara, option C Ashoka और ऑप्शन डी अजातशत्रु। तो ये तो इसका जो है श्रीनगर शहर की स्थापना कौन किया था? तो ये किया था आपका बिन अशोक किया था। कौन किया था? अशोक किया था। क्योंकि एक बार जो है जम्मू कश्मीर में जो है हिंसा हो गया। क्या हो गया? हिंसा हो गया, जिसे जो है उस समय वहाँ का कौन था? तो ये जो है सुसीम था वहाँ का राजा। लेकिन ये जो है इस युद्ध को दबा नहीं सका, जिसके कारण बिंदुसार जो है अपने छोटे पुत्र अशोक को भेजा और अशोक जो है इस युद्ध को तुरंत ही दबा दिया और वहाँ एक शहर की स्थापना किया जिसका नाम क्या रखा गया? तो जिसका नाम जो है श्रीनगर रखा गया। तो ये जो है आपका चालीस क्वेश्चन है और ये आपका किस कहाँ तक का है? तो ये जो है आपका मौर्य वंश तक का जो है पूरे फोर्टी क्वेश्चन है। फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, इससे आगे का जो इतिहास है उससे आपका पूरा क्वेश्चन है होगा। तो आपका जो पूरा हिस्ट्री है वो इसमें कवर हो जाएगा। तो आप लोग इस चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसी तरह से बने रहिएगा ताकि और जो है आपका तैयारी बेटर हो सके।